नमस्कार। तो काफ़ी टाइम से आपके कमेंट्स आ रहे थे कि गिरिराज पत्रिका के लास्ट सिक्स मंथ के जो है वो करंट अफेयर डिस्कस किए जाएं। देखिए वही हम करेंगे, गिरिराज पत्रिका के लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर जो है यहाँ पर डिस्कस करेंगे, चाहे वो HIMACHAL GK से बनते हैं, चाहे वो नेशनल इंटरनेशनल अफेयर से बनते हैं, या फिर जहाँ से भी बनते हैं, जो हमने गिरिराज पत्रिका में डिस्कस किया है यहाँ पर हम अच्छे से रिवाइज उसको कर लेंगे। डिटेल में हम पहले इनको देख चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम थोड़ा थोड़ा जो जानकारी हम एकत्रित कर सकते हैं exam पॉइंट ऑफ व्यू से वो जान लेंगे, परंतु बहुत ज़्यादा डिटेल से अगर आपको हर एक पार्ट देखना है जनवरी से लेकर अभी तक का, तो वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना, जनवरी 2023 से रिलेटेड आपको ये सारा डाटा मिल जाएगा। चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं recently who has been appointed as new Lokayukta of Himachal Pradesh. तो उस टाइम HIMACHAL PRADESH के नए लोकायुक्त बने थे जनवरी 2023 में, तो ये बनाया गया था जस्टिस सी बी बरोवालिया को। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। जस्टिस सी बी बरोवालिया जो है वो नए क्या बने हैं, चीफ जस्टिस बने हैं, नए लोकायुक्त जो है वो बने हैं। ये आपने ध्यान रखना है। रिसेंटली जो था वो क्या हुआ था, यही सब वो डिटेल में जो है वो यहाँ पर करके लिख दिया गया है। और लोकायुक्त जो है, पहले लोकायुक्त की अगर हम बात करते हैं तो वो है हिमाचल के justice T V R Tatachari, और ये 1983 से लेकर 1988 तक जो था वो हिमाचल के लोकायुक्त रहे थे। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं total number of voters in the in world's highest polling station Tashigang. तो बोलते हैं ताशीगंग जो कि लाहौल स्पीति में पड़ता है, दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है। यहाँ पर कुल मतदाताओं मतदाताओं की संख्या कितनी थी? वोटिंग हुई थी ताजी ताजी दिसंबर में, तो क्वेश्चन बन गया था। तो 52 टोटल नंबर ऑफ वोटर्स जो है वो यहाँ पर आते हैं। 52 आपने ध्यान रखना है, थोड़ा सा जान लीजिए। ताशीगंग जो है वो 15,256 फीट हाइट पर जो है वो स्थित है, और ये जो है वो लाहौल स्पीति का एक बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट है। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वोटर्स की, तो 52 वोटर, जिनमें से 30 जो था वो मेल थे और 22 जो था वो फीमेल थे। और जब भी इलेक्शन अभी हुए थे तो 100% वोटिंग जो था यहाँ पर दर्ज की गई थी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं total number of registered voter in 2022 Vidhan Sabha election in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि दो हज़ार दो के बाईस के दो हज़ार बाईस के जो विधानसभा इलेक्शन हुए इसमें total number of registered voter जो थे वो कितने थे? तो वो थे कितने, fifty five lakh ninety two thousand eight hundred twenty eight. कितने, fifty five lakh ninety two thousand eight hundred twenty eight. और ऑप्शंस में जो है वो ऑप्शन बी सही आंसर इसका हो जाएगा। ये आपने ध्यान रखना है यहाँ से। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently who has been appointed as new chief secretary of Himachal Pradesh. तो अभी भी यही है मुख्य सचिव हिमाचल के, और उस टाइम इनको अपॉइंट किया गया था। तो ये है कौन, इनका नाम है प्रबोध सक्सेना। प्रबोध सक्सेना आपने ध्यान रखना है। यहाँ से अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। बोलते हैं India US joint special forces exercise was held at special force training school in Bakloh Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि इंडिया और यूएस की इनमें से कौन सी वो स्पेशल एक्सरसाइज है जो बकलोह जो कि HIMACHAL PRADESH में है वहाँ पर जो था वो हुई। तो इंडिया और यूएस के बीच में वज्र प्रहार एक्सरसाइज जो है वो HIMACHAL PRADESH के बकलोह छावनी में हुई, बकलोह फोर्स ट्रेनिंग स्कूल जो है वहाँ पर हुई। तो ध्यान रखना वज्र प्रहार एक्सरसाइज इंडिया और यूएस के बीच में होती है। लास्ट एडिशन पिछले साल ये एडिशन हुई थी, तो ये इंडिया और यूएस के बीच में हुई थी। ये पिछले साल की हम बात कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखें, यहाँ पर कुछ एक्सरसाइजेज दी गई हैं। देखो थर्टीन एडिशन जो इंडिया यूएस एक्सरसाइज का है वो बकलोह में हुआ, वज्र प्रहार इसका नाम था। और समृद्धि सम, जो संप्रीति एक्सरसाइज है वो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में होती है। मित्र शक्ति एक्सरसाइज इंडिया और श्रीलंका के बीच में, मैत्री एक्सरसाइज इंडिया और थाईलैंड के बीच में, वज्र प्रहार एक्सरसाइज इंडिया यूएस के बीच में, युद्ध अभ्यास इंडिया यूएस के बीच में, नोमैडिक एलिफेंट इंडिया मंगोलिया के बीच में, गरुड़ शक्ति एक्सरसाइज इंडिया इंडोनेशिया के बीच में, सिम्बेक्स एक्सरसाइज इंडिया सिंगापुर के बीच में, शक्ति एक्सरसाइज जो है वो इंडिया फ्रांस के बीच में होती है और कॉर्पोरेट एक्सरसाइज जो है वो इंडिया थाईलैंड के बीच में होती है। तो ये एक्सरसाइज आप चाहें तो नोट्स कर सकते हैं, अगर नोट नहीं करी हैं आपने पहले अभी नोट कर लेना इनको एक बार। यहाँ से आप चाहें तो आप यहाँ से एक बार फिर से देख लें, वीडियो को पॉज करके देख लें ताकि हेल्प मिल जाए आपको। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं union cabinet decided to provide free free food grains to all beneficiaries covered under national food security act till which date. तो बोलते हैं कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ये डिसाइड किया है कि जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत आने वाले सभी लाभार्थी हैं उनको किस तिथि तक जो है वो मुफ्त खाद्यान्न जो है वो प्रदान किया जाएगा। तो फ्री फूड जो है वो इनको दिया जाएगा और ये फ्री फूड जो है वो इनको कब तक दिया जाएगा, ये दिसंबर 2023 तक दिया जाएगा। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया है तो दिसंबर 2023 तक दिया जाएगा। इसमें क्या क्या मिलता है, इसमें जो है बेनिफिशरी फैमिलीज़ को जो है वो जो है वो रुपीज़ वन फॉर कोरल के जो मोटा अनाज होता है उसके लिए देने पड़ते हैं, दो जो है वो वीट के लिए देने पड़ते हैं, तीन जो है वो पर राइस केजी देना पड़ता है, thirty five K G of food grains जो है वो मिलता है। इस तरह से जानकारी दी गई है। और यहाँ से जो एस्टिमेटेड जो सेंटर के सेंटर का एस्टिमेट है कि कितना का अमाउंट स्पेंड होगा, तो टू लाख करोड़ जो है वो स्कीम में होगा, ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखें, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who is the recipient of 2022 D Pal R Nagam Dostan award the highest civilian honour of Ladakh. तो ये तो हमने अभी इस बार भी गिरिराज पत्रिका में डिस्कस किया था, उस टाइम भी डिस्कस किया था, दो बार डिस्कस होकर दलाई लामा जी को जो है वो दिया गया। अभी उनका बर्थडे था तब हमने डिस्कस किया था, और ये जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं ना यहाँ पर, तो उस टाइम दिया गया था तो उसी, उसी टाइम, तो हम उस टाइम हमने तब डिस्कस किया था। अभी हमने बर्थडे पे डिस्कस कर लिया था उनके। अगले क्वेश्चन में देखिए बोलते हैं recently Vikas Thakur has been conferred with the Arjun award, he is related to which sport. तो बोलते हैं कि अभी हाल फिलहाल में विकास ठाकुर को जो है वो क्या किया गया है, अर्जुन अवार्ड दिया गया है, वो किस खेल से जो है वो जुड़े हुए हैं। तो ये वेट लिफ्टर हैं, वेट लिफ्टिंग से जो है वो जुड़े हुए हैं। ऑप्शन सी वेट लिफ्टर जो है वो सही आंसर हो जाएगा। वेट लिफ्टर हैं ये, ये आपने ध्यान रखना है। और 29 ईयर ओल्ड के हैं, ये वेट लिफ्टर हैं और ये जो है ये विलेज पटनाओं से जो है वो संबंध रखते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। और कॉमनवेल्थ गेम्स जो 2022 की हुई थी वहाँ पर इनको सिल्वर मेडल मिला था। ये सारी जानकारी हम पहले जान चुके हैं। आगे क्वेश्चन क्वेश्चन हम पूछते हैं, बोलते हैं where was the fifty third statehood day of Himachal Pradesh organised recently. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH का जो फिफ्टी थर्ड नंबर का जो राज्य राज्यत्व दिवस मनाया गया वो कहाँ पर मनाया गया था? वो मनाया गया था ऑप्शन सी हमीरपुर में। HIMACHAL PRADESH को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था? तो वो मिला था 25 जनवरी 1971 को। तो 25 जनवरी को जो था ये मनाया गया और हमीरपुर में जो था वो मनाया गया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं it has also been decided to provide how much amount as festival allowance to the people living in orphanages and old age homes and destitute womens in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH में अनाथालयों और वृद्धाश्रमों में रहने वाले जो लोग हैं, निराश्रित महिलाएँ हैं, उनको त्यौहार भत्ता के रूप में कितनी राशि जो है वो प्रदान की जाएगी, ये फैसला लिया गया है। देखो उनको जो है वो पाँच सौ रुपया, पाँच सौ रुपया जो है वो देने का डिसाइड किया गया है त्यौहार भत्ता के रूप में, फेस्टिवल अलाउंस के रूप में, ये आपने ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं how much amount has been set up in Himachal Pradesh chief minister Sukhashraya Sahayata Kosh. एक तरह से बड़े सिंपल शब्दों में क्वेश्चन पूछा जाए कि सुख, मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष कितने अमाउंट से सेटअप किया गया था, स्थापित किया गया था। तो ये 101 करोड़ रुपए से जो था वो स्थापित किया गया था। उस टाइम काफ़ी चर्चा में है, अभी भी चर्चा में रहता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं how much amount has been announced by the state government in the form of clothing grant for orphans and those living in old home, old age homes in Himachal Pradesh. तो कपड़ों के लिए कितना पैसा दिया जाएगा? कपड़ों के लिए दस हज़ार रुपया देने की बात जो है वो कही गई है। ये जो है वो दिया जाएगा जो लोग, जो लोग जो है वो रहते हैं वृद्धाश्रमों में, उनको जो है वो, ताकि इस तरह की कोई परेशानी ना हो। यहाँ पर वही दिया गया है कि महिलाएँ हो गई, मूक बधिर बच्चे हो गए, इनको जो है वो दस हज़ार रुपया जो है वो कपड़ों के लिए दिया जाएगा। और ये मुख्यमंत्री ने कहा पाँच हज़ार रुपया जो है वो गर्मी के कपड़ों के लिए, पाँच हज़ार रुपया सर्दी के कपड़ों के लिए। ये सारी जानकारी है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Nekram Sharma a farmer of Himachal Pradesh has been conferred with prestigious Padma Shri award belong to which district. तो देखिए नेक राम शर्मा जो है ये प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित हैं और ये मंडी जिले से जो है वो संबंध रखते हैं। ऑप्शन डी मंडी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में वो क्या पूछते हैं, बोलते हैं which of the following has been recently conferred with Rashtrapati medal. तो राष्ट्रपति मेडल जो है वो इनमें से किसको दिया गया है? तो ये राष्ट्रपति मेडल जो है वो सतवंत अटवाल त्रिवेदी को भी दिया गया है और अनुज तोमर, इन दोनों को ही दिया गया है। तो ये ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, इन दोनों को ही दिया गया था राष्ट्रपति अवार्ड। ये डिटेल में लिखा गया है परंतु मुझे लगता नहीं कि इतना रेलिवेंट अब प्रेजेंट टाइम में है क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं अंडर दी मुख्यमंत्री स्वावलंबन Yojana how much percentage investment subsidy has been given For women beneficiaries and different abled applicants. तो उनको जो है वो थर्टी फाइव परसेंट जो है वो सब्सिडी दी जाती है। कितनी? थर्टी फाइव परसेंट सब्सिडी दी जाती है महिलाओं को और जो जो दिव्यांग होते हैं उनको दी जाती है स्वावलंबन योजना के तहत। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं what is the objective of Parvatmala scheme announced recently. तो पर्वत माला स्कीम जो है वो सरकार के द्वारा चलाई गई है। ट्रांसपोर्टेशन इन हिल्स, हिल्स में जो है वो ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई जाए, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। ये ध्यान रखना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, परंतु हिमाचल का साक्षरता दर 83 प्रतिशत हो गई है और 1971 में ये 31.96 परसेंट थी, ये आप ध्यान रखना यहाँ से, ये इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं recently who has been elected as speaker of Himachal Pradesh Vidhan Sabha. तो हिमाचल प्रदेश विधानसभा के स्पीकर जब नई विधानसभा बनी थी तो कुलदीप पठानिया को चुना गया था। ऑप्शन सी सही आंसर है, ये आपने ध्यान रखना और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, अब आपसे पूछा जाएगा आने वाले exam में। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं Nikshay Mitra scheme is related to which disease. तो बोलते हैं कि निक्षय मित्रा योजना किस बीमारी से संबंधित है, तो ये टीबी ट्यूबरक्लोसिस से जो है वो संबंधित है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। यहीं यहाँ पर वही जानकारी दी गई है इसके बारे में, परंतु ट्यूबरक्लोसिस से जो है संबंधित है। ट्यूबरक्लोसिस जो है वो बैक्टीरिया से कॉज होता है और इस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये आपने ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट वन जानकारी यहाँ से ध्यान रखें। आगे बोलते हैं looking back is the autobiography of, तो उस टाइम मेजर जो मेजर मेहरचंद महाजन थे वो जो था वो चर्चा में थे। तो मेहरचंद महाजन जी की ये ऑटोबायोग्राफी है। अलाइड सर्विसेज में दो तीन बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है अलग अलग exam में भी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently Sunni hydro electric project has been approved, its total capacity is. तो देखो सुन्नी परियोजना हमने बहुत बार गिरिराज पत्रिका में डिस्कस कर ली है, क्योंकि अलग अलग बार ये अलग अलग एम को लेकर जो है वो चर्चा में आती रहती है। तो इसकी कैपेसिटी है 382 मेगावाट, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये इसके बारे में जानकारी लिखी गई है। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं recently who has been appointed as principal secretary of Himachal Himachal chief minister. तो हिमाचल चीफ मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो था वो भरत खेरा को चुना गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं बोलते हैं which is the venue of seventeen Pravasi Bharatiya Divas 2023। बोलते हैं सतारवें नंबर का जो प्रवासी भारतीय दिवस है उसका आयोजन 2023 में किस स्थल पर किया गया था? ये इंदौर में किया गया था। ऑप्शन ए सही आंसर है। अच्छा, प्रवासी भारतीय दिवस मनाया कब जाता है ये आप बताएंगे कमेंट करके, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। जितना बता सकते हैं डिटेल में उतना जल्दी से बता दीजिए कमेंट करके। अब अगले क्वेश्चन में देखिए पूछा गया है justice Sanjay Karol recently appointed as जज of Supreme Court belong to which district. तो जस्टिस संजय करोल को जो है वो सुप्रीम कोर्ट का जो है वो चीफ जस्टिस, चीफ जस्टिस नहीं जस्टिस चुना गया है, सिर्फ जज चुना गया है इन्हें सुप्रीम कोर्ट का। तो ये कौन से जिले से हिमाचल के संबंध रखते हैं? तो हिमाचल के कांगड़ा जिले से जो है ये संबंध रखते हैं, ये आपने ध्यान रखना है।
यहीं पर, यहाँ पर वही जानकारी इनके बारे में दी गई है। जो इम्पोर्टेंट वन जानकारी है वो नाम इनका इम्पोर्टेंट है, जस्टिस संजय करोल। ये जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, उन्होंने जो है ये ऑर्डर जो है वो किए हैं, ओथ इन्होंने दिलवाई है इनको, ये आपने ध्यान रखना है। इनके साथ और भी जजेस थे जिनके नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं, जो हिमाचल से थे वो हमने जान लिए। नेकराम जी का फिर से क्वेश्चन आ गया है कि किस फील्ड से संबंधित है, तो नेकराम जी जो जिनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया है ये एग्रीकल्चर फील्ड से जो है वो संबंधित है, ये आपने ध्यान रखना है। और नेकराम जी के बारे में डिटेल में बताया गया है यहाँ पर कि इन्होंने किस किस तरह से काम किया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं सुकेत देवता मेला ईजा, तो सुकेत देवता एक मेला होता है, ये जो है वो किस स्तर का मेला है? सुकेत देवता मेला जो है ये स्टेट लेवल का फेयर है, एक कौन से लेवल का? स्टेट लेवल का। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है, ये आप ध्यान रखें, स्टेट लेवल का फेयर है। देखिए डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो मेला होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो मेले होते हैं उनमें पहले तीस हज़ार दिया जाता था, अब फिफ्टी थाउजेंड जो है वो दिया जाता है। स्टेट लेवल के मेले में पहले एक लाख दिया जाता था, अब डेढ़ लाख जो है वो दिया जाता है, वन पॉइंट फाइव लाख दिया जाता है। नेशनल लेवल के मेले में पहले दो लाख था, अब तीन लाख रुपया जो है वो दिया जाता है। इंटरनेशनल लेवल के मेले में पहले तीन लाख था, अब पाँच लाख जो है वो दिया जाता है। तो ये अमाउंट है, ये ये फ़ायदा है कोई भी मेला अगर स्टेट लेवल का है, नेशनल लेवल का है, इंटरनेशनल लेवल का है, तो ये फ़ायदा होता है वहाँ पर। आगे बोलते हैं Bhringta pass is located in which district of Himachal Pradesh. तो भ्रिंगटा दर्रा जो है वो HIMACHAL PRADESH के कुल्लू जिले में जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। दुलची दर्रा जो है वो मंडी को कुल्लू से जो है वो जोड़ता है। और यहाँ पर भूबू दर्रा है, भूबू दर्रा जो है वो जोगिंदर नगर और कुल्लू को जो है वो आपस में जोड़ता है, ये इनके बीच में स्थित है। जलोरी दर्रा कुल्लू में स्थित है। रसोल दर्रा ये भी कुल्लू में स्थित है। पजंद दर्रा जो है ये जो है वो मंडी को कुल्लू से जोड़ता है। कौली गलू जो है दर्रा ही कहिए, ये कुल्लू में स्थित है। चंद्रखानी दर्रा ये भी कुल्लू में जो है वो स्थित है। और जो गारू जोत है ये भी कुल्लू में स्थित है। सारी दर्रा जो है ये भी कांगड़ा को कुल्लू से जोड़ता है, ये इनके बीच में जो है वो स्थित है। रोहतांग दर्रे की अगर हम बात करें तो कुल्लू को लाहौल से जोड़ता है, three thousand nine hundred seventy eight metre altitude पर स्थित है। बे, ये जो बेरियंगा पास है ये जो है वो कुल्लू कांगड़ा को जो है वो आपस में जोड़ता है। ये अगला है रांगची गलू, सिचुएटेड है ये कुल्लू में। ये पीडीएफ तो आपको TELEGRAM पर मैंने प्रोवाइड भी करवाई थी रिवीजन के लिए। ये कुल्लू में स्थित है। सी जोत जो है वो कुल्लू में स्थित है। काठी कुकरी जोत जो है ये कुल्लू कांगड़ा को जो है वो आपस में जोड़ता है, ये इनके बीच में स्थित है। एनिमल दर्रा जो है वो कुल्लू में स्थित है। तेंतु जोत जो है ये कुल्लू कांगड़ा रीजन के बीच में स्थित है। सारा उमका दर्रा कुल्लू स्पीति रीजन में स्थित है। ये सारे दर्रे आपने यहाँ से रिवाइज कर लिए। ये पीडीएफ मैंने आपको TELEGRAM पर भी प्रोवाइड करवाई थी ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके। बोलते हैं which king of king establish the Jwala Jwalaji temple. तो ज्वालाजी मंदिर जो डोम आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है, इसको राजा भूमिचंद के द्वारा जो था वो स्थापित किया गया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। राजा भूमिचंद ने स्थापित किया था।
अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं at which place in Himachal Pradesh the district level Makar Sankranti fair is celebrated in month of January. तो बोलते हैं कि किस महीने में जो डिस्ट्रिक्ट लेवल का एक मकर संक्रांति मेला होता है वो ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो ये डिस्ट्रिक्ट नहीं किस प्लेस पूछा गया है, तो ये है तत्तापानी। तत्तापानी में जो है ये किया जाता है ऑर्गेनाइज मकर संक्रांति का। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं what is Him Era which is recently in news. तो हिम ईरा क्या है जो चर्चा में थी, ये मार्केट फॉर्म है, एक ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। और हिम ईरा के बारे में जानकारी दी गई है कि हिम ईरा मार्केट जो है वो रन की जाती है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के द्वारा, जिसमें लोकल रूरल की जो हैंडमेड चीज़ें होती हैं वो बेची जो है वो जाती हैं। अगले में बोलते हैं Chail cricket ground was established in which year. तो चैल क्रिकेट ग्राउंड के बारे में मैं आपको पहले भी बड़े पहले बता चुका हूँ कि ये exam में क्वेश्चन पूछा जाता है, मेंस के exam में भी इनफैक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये 1893 में जो था वो एस्टेबलाइज हुआ था। One of the highest cricket ground है ये, ये आपने ध्यान रखना है जो चैल में स्थित है। और ये 1893 में एस्टेबलाइज किया गया था। भूपेंद्र सिंह महाराजा ऑफ पटियाला थे, इनके द्वारा ये ओ किया जाता था। और इसका एल्टीट्यूड बताया गया है two thousand two thousand four hundred forty four metre जो है वो इसका एल्टीट्यूड है, हाइट है फ्रॉम सी लेवल। अगले क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं at present who is the parliamentary affair minister of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि वर्तमान समय में HIMACHAL PRADESH के संसदीय कार्य मंत्री जो है वो कौन है। संसदीय कार्य मंत्री जो है वो हर्षवर्धन चौहान है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर आपने ध्यान रखने हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which valley of Lahaul Spiti district is known as granary and orchard. तो बोलते हैं कि लाहौल स्पीति जिले की कौन सी घाटी जो है वो धान्यागार एवं फलोद्यान कहलाती है। धान्य धान्यागार एवं फलोद्यान जो है वो पत्तन वैली को जो है वो कहते हैं। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। पत्तन वैली जो है वो लाहौल स्पीति में स्थित है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं famous famous Chandrika Devi temple is in which district of Himachal Pradesh. तो चंडिका है ये, चंद्रिका नहीं, चंडिका देवी टेम्पल। तो प्रसिद्ध चंडिका देवी मंदिर जो है वो कहाँ पर है, किन्नौर जिले में जो है वो स्थित है। ऑप्शन सी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। चंडिका देवी टेम्पल जो है वो कल्पा विलेज किन्नौर में जो है वो स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं doctor Radhakrishnan government medical college is situated in which district of Himachal Pradesh. तो डॉक्टर राधाकृष्णन सरकारी मेडिकल कॉलेज HIMACHAL PRADESH के किस जिले में स्थित है? ये HIMACHAL PRADESH के जो है वो इनमें से किसी भी जिले में स्थित नहीं है। Option D none of these सही आंसर हो जाएगा। तो कहाँ पर स्थित है? ये हमीरपुर जिले में जो है वो स्थित है। Doctor Sarvepalli sir doctor Sarvepalli Radhakrishnan government medical college. इसी तरह Indira Gandhi government medical college कहाँ पर स्थित है? ये शिमला में स्थित है। और doctor Rajendra Prasad government medical college कहाँ पर स्थित है? वो टांडा में स्थित है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। और एक हमने ये जान लिया, तो ये बेसिक कॉलेज हमने जान लिए।
ये कॉलेज जो था वो 2018 में स्टेबलाइज किया गया था, हमीरपुर में स्थित है, यही जानकारी इसके बारे में लिखी गई है। आगे बोलते हैं नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? तो ये नेशनल यूथ डे जो है वो 12 दिसंबर को जो है वो मनाया जाता है। सॉरी 12 दिसंबर नहीं 12 जनवरी को जो है ये मनाया जाता है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। नेशनल यूथ डे की हम बात कर रहे हैं। अच्छा, इंटरनेशनल यूथ डे भी मनाया जाता है, ये कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल लेवल पर जो यूथ डे होता है वो आप बताएंगे कमेंट करके, आपके लिए थोड़ा सा काम है। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं। अगले को यहाँ पर जानकारी दी गई है, हो गया ये तो। अगले क्वेश्चन में जो है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर प्रथम परमवीर चक्र विजेता दिए गए हैं कि कौन थे, कब मिला था, थर्ड कब पैदा हुए थे। कांगड़ा से जो है ये है मेजर सोमनाथ शर्मा और थर्टी फर्स्ट जनवरी 1923 को उनका जन्म हुआ था। HIMACHAL PRADESH का सबसे बड़ा हिमनद जो है वो किस नदी को पोषित करता है? तो ये चेनाब नदी को करता है। लाहौल स्पीति जिले की कौन सी घाटी धान्यागार एवं फलोद्यान कहलाती है? अभी हमने डिस्कस किया, पत्तन घाटी जो है वो कहलाती है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं with the help of which of the following Himachal Pradesh aims to achieve the target of making green energy state by 2025। तो देखो जब तक बजट नहीं आया था ये तब तक की वीडियो है। बजट आने के बाद लक्ष्य जो था वो 2026 जो था वो हो गया था। तो अब ये लक्ष्य क्या है, 2026 है, अब ये 25 नहीं रहा है। तो इसको लेकर कंफ्यूज मत हो जाना कि मैंने 25 लिखा है, ये 25 उस टाइम लिखा था जब तक बजट नहीं आया था, और ये वर्ल्ड बैंक की सहायता से जो है वो रखा गया है। ऑप्शन सी सही आंसर है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Himachal Pradesh chief minister Sukhvinder Singh Sukhu lays foundation of Himachal Niketan in. तो हिमाचल निकेतन की नींव जो है वो कहाँ पर रखी गई है? ये दिल्ली में जो है वो रखी गई है हिमाचल निकेतन की। ये आप ध्यान रखें, हिमाचल निकेतन जो है ये 5 स्टोरी बिल्डिंग होगी और ये द्वारका दिल्ली में जो है कंस्ट्रक्ट की जाएगी। इसमें वीआईपी रूम्स होंगे, 36 जनरल रूम्स होंगे, इस तरह की फैसिलिटीज़ जो हैं वो दी जाएंगी। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं Himachal CM urges centre to enhance share in hydro power project from 12% to. देखो हिमाचल ना काफ़ी टाइम से इस तरह की मांग जो है वो कर रहा है कि हिमाचल का शेयर जो है वो बढ़ा दिया जाए। हिमाचल का शेयर जो है वो 12% है, 12% से बढ़ाकर जो है वो 15% करने की मांग जो है वो हिमाचल करता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखें। आगे बोलते हैं HP Siba project is related to which of the following. तो एचपी सिबा प्रोजेक्ट चलाया गया है एक, ये हॉर्टिकल्चर से जो है वो संबंधित है। ऑप्शन ए सही आंसर है, हॉर्टिकल्चर आप ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं तीर्थन वैली कहाँ पर स्थित है? आप सभी को पता है कुल्लू में जो है वो स्थित है। उस टाइम गिरिराज पत्रिका में आई थी तो हमने डिस्कस की थी। आगे बोलते हैं चीफ मिनिस्टर सुखाश्रय सहायता कोष was established By the Himachal Pradesh government. तो ये कब स्थापित किया गया था? ये फर्स्ट जनवरी 2023 को, 2023 को जो था वो जो था वो क्या किया गया था, स्थापित किया गया था, स्टेबलाइज किया गया था हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। ये आपने ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं who was the first women chairperson of Himachal Pradesh women commission. तो हिमाचल प्रदेश वुमेन कमीशन की पहली चेयरपर्सन थी सरोज शर्मा। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं section 118 was imposed in state to safeguard which of the following. तो बोलते हैं कि सेक्शन 118 हिमाचल प्रदेश में लगाया गया है, ये किसको बचाने के लिए लगाया गया है? तो किसकी सुरक्षा के लिए है? फार्मर्स के राइट की सुरक्षा के लिए। ऑप्शन सी सही आंसर है। इनकी राइट्स की सुरक्षा की जा सके, ये इसके बारे में डिटेल है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं in which month Dungri fair of Manali held. तो डुंगरी मेला मनाली का कौन से महीने में लगता है? पहली बात, डुंगरी मेला मनाली में जो है वो लगता है। दूसरी बात, ये मई महीने में जो है वो लगता है। ऑप्शन सी मई महीना जो है वो सही आंसर है, इस महीने ये लगता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं international Shivratri fair was started by which of the following. तो इंटरनेशनल शिवरात्रि फेयर जो है ये स्टार्ट किया गया था राजा अजबर सेन के द्वारा। अजबर सेन मंडी के राजा थे, मंडी शहर की स्थापना इनके द्वारा की गई थी और यहीं पर शिवरात्रि का मेला होता है मंडी में। अजबर सेन ने स्टार्ट किया था, इंटरनेशनल लेवल का मेला है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं recently who has been appointed as the new governor of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? ये शिव प्रताप शुक्ला को किया गया है। ऑप्शन सी सही आंसर है। ये यहाँ उस टाइम किया गया था तो हमने डिस्कस किया था इनके बारे में। ये शिव प्रताप शुक्ला जी हैं, हिमाचल के गवर्नर हैं। आगे बोलते हैं Swadesh Darshan scheme under which Pong dam and Janjehli area will be develop is initiative of which of the following union ministry. तो बोलते हैं कि स्वदेश दर्शन स्कीम है जिसमें पोंग बांध क्षेत्र और जंजैहली क्षेत्र जो है वो विकसित किए जाएंगे। ये किस क्षेत्र मंत्रिमंडल के अंदर जो है वो आती है, किस मंत्रालय के अंदर अंडर आती है? तो ये टूरिज्म मिनिस्ट्री के अंडर जो है वो आती है। Option B tourism ministry of tourism जो है वो सही आंसर है। आगे बोलते हैं who has been recently inaugurated the international Shivratri festival from historical Paddal Maidan. तो बोलते हैं पड्डल मैदान से जो है वो शिवरात्रि का मेला किसने इनॉग्रेट जो है वो किया है। इनॉग्रेशन की बात हो रही है, सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी सही आंसर है। हिमाचल के मुख्यमंत्री हैं। पड्डल मैदान जो है वो कहाँ पर है? मंडी में जो है वो स्थित है पड्डल मैदान, और मंडी के पड्डल मैदान में ही जो है ये शिवरात्रि मेला जो है वो होता है प्रत्येक वर्ष। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं Thaplan solar power project of 112.5 megawatt is being set up in which district of Himachal Pradesh. तो ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में थापलान सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित की जा रही है? तो ये ऊना जिले में स्थापित की जाएगी या की जा रही है। ऑप्शन ए सही आंसर है।
जानकारी दी गई है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं which state has received the best state award in annual green school programme award. तो ये HIMACHAL PRADESH को जो है वो एनुअल ग्रीन स्कूल प्रोग्राम में जो है वो फर्स्ट अवार्ड मिला है। देखो डिटेल में ना क्वेश्चन समझने हैं एक बार, अगर आपने एक बार देख ली है अब तो आपका रिवीजन हो रहा है, आपको चीज़ें याद भी आ रही होंगी डिटेल से। अगर डिटेल से नहीं देखी है ना तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर हर एक महीने की ना डिटेल से वीडियो देख लेना, तभी आपको अच्छे से ये समझ आ पाएंगी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently who has been launched twenty four by seven Doordarshan channel dedicated to Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हाल ही में HIMACHAL PRADESH को किसने twenty four by seven Doordarshan channel जो है वो लॉन्च किया है। तो ये जो है वो अरुण, अनुराग ठाकुर के द्वारा किया गया है, मंत्री हैं, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री इनके पास है, तो इनके द्वारा ही इनॉग्रेट किया गया है। वही लिखा गया है, जानकारी सारी की सारी उस टाइम किया गया था। अगले क्वेश्चन को देखें, बोलते हैं how many former presidents have been awarded Bharat Ratna till now. तो बोलते हैं कि अभी तक कितने पूर्व राष्ट्रपतियों को जो है वो भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। तो छः पूर्व राष्ट्रपतियों को जो है वो भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। कौन कौन से हैं ये छः? इनमें जो है वो सर्वपल्ली राधाकृष्णन है, इनमें राजेंद्र प्रसाद जो है वो आते हैं, और इनमें जो है वो जाकिर हुसैन जी आते हैं, एपीजे अब्दुल कलाम जी आते हैं, वी वी गिरी जो है वो यहाँ पर आते हैं, और प्रणब मुखर्जी जो है वो यहाँ पर आते हैं। ये आपने ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Himachal Pradesh government aims to become first green energy state by. तो आपको पता है पहले टारगेट 2025 था, परंतु अब 2026 कर दिया गया, तो कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। 2026 जो है अब सही आंसर आ जाएगा इसका। बार बार बता रहा हूँ, 2026 जो है वो अब इसका सही आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं the scheme Beti Bachao Beti Padhao is related with. तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना जो है वो किससे संबंधित है? यह है solution to declining child sex ratio and empowerment of girl, ताकि महिलाओं लड़कियों को जो है वो एम्पावर किया जाए और जो चाइल्ड सेक्स रेशो जो है वो उसको जो उसके लिए सॉल्यूशन ढूंढा जाए जो कम हो रही है, ये सब है। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के बारे में दिया गया है, वही सब जो हमने डिस्कस कर लिया। ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो था वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, 22 जनवरी 2015 को लॉन्च की गई थी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं फिन्ना सिंह मध्यम जो सिंचाई परियोजना है वो हिमाचल के किस जिले में स्थित है? तो फिन्ना सिंह परियोजना कांगड़ा जिले में स्थित है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। फिन्ना सिंह परियोजना जो है वो कांगड़ा में है, कांगड़ा के नूरपुर के समीप स्थित है और स्टार्ट की गई थी 204 करोड़ से 2011 में की गई थी और अभी ये 646 करोड़ तक जो है वो एस्केलेट हो चुकी है, ये ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं annual status of education report is published by which institution. तो ये असीर की रिपोर्ट यानी कि एनुअल स्टेटस ऑफ एजुकेशन की रिपोर्ट जो था वो उस टाइम पब्लिश हुई थी। तो हिमाचल के स्टेटस की बात हो रही थी कि अच्छा नहीं है, थोड़ा सा पॉइंट गिर गए हैं और थोड़ा सा जो है वो स्कूलिंग में थोड़ा सा फ़र्क देखने को मिला है। तो ये प्रथम एनजीओ है एक जो इसको जारी करता है, ऑप्शन बी सही आंसर है।
आगे बोलते हैं Sibbothan temple is situated in which district of Himachal Pradesh. Sibbothan मंदिर जो है वो HIMACHAL PRADESH के किस जिले में स्थित है? ये कांगड़ा जिले में जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। आगे बोलते हैं Manali winter carnival started in which year. तो मनाली में विंटर कार्निवल होता है, ये 1977 में जो था वो स्टार्ट किया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर है। आगे बोलते हैं when was the regional mountaineering centre Dharamshala establish. इसी धर्मशाला की बात हो रही है, धर्मशाला का ये 1775 में स्थापित किया गया था, परंतु एक जगह एक जगह ये भी लिखा गया था कि धर्मशाला का ये केंद्र 1977 में इसकी स्थापना हुई थी और 1986 में जो था वो क्षेत्रीय पर्वतारोहण के रूप में से उन्नत किया गया था। ये गिरिराज पत्रिका में ऐसा लिखा गया था, परंतु जब मैंने साइट चेक की तो साइट भी 1975 था, उस टाइम भी मैंने बताया था, एक बार फिर से बताता हूँ, यही सब बात है। आगे क्या बोलते हैं, बोलते हैं डिस्क्राइब, आगे क्या बोलते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है मेंस का question, describe the role of Prajamandal movement in Himachal Pradesh during Indian national freedom. तो ये मैंने पीडीएफ आपको TELEGRAM पर प्रोवाइड करवा दिया है। यहाँ पर मेंस के पॉइंट अगर आपको देखने होंगे तो आप देख सकते हैं, उनको नोट कर सकते हैं, प्रजामंडल के बारे में डेफिनेटली हेल्प करेगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently Himachal Pradesh government has decided to make which district as tourism capital. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH ने अभी हाल ही में किस जिले को पर्यटन राजधानी के रूप में बनाने का निर्णय किया है? तो बजट में ही कहा गया था कि कांगड़ा जिले को बनाया जाएगा। ऑप्शन सी सही आंसर है। आगे बोलते हैं recently who has been appointed as chairman of, chairman of Himachal Pradesh Rajya Sahakari Krishi Gramin Vikas bank. तो ये संजय सिंह को चुना गया है। स्पेसिफिक हिमाचल का अगर इस तरह का कोई बैंक का रिलेटेड exam होता है उसमें पूछा जाएगा, अदरवाइज चांसेस बहुत कम है, जीरो के बराबर है। लुहरी स्टेज वन परियोजना की आगे कैपेसिटी पूछी गई है, तो लुहरी स्टेज वन परियोजना की कैपेसिटी है 210 मेगावाट। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है, 210 मेगावाट है। आगे बोलते हैं any new project namely Himachal Pradesh forest eco ecosystem management and livelihood improvement improvement project has been started with the assistance of. तो ये बोलते हैं कि एक प्रोजेक्ट चलाया गया है Himachal Pradesh forest ecosystem management and livelihood improvement project, किसकी सहायता से चलाया गया है? तो जाइका, जाइका की सहायता से चलाया गया है, ये आपने ध्यान रखना है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा, जाइका की सहायता से ये चलाया गया है। यहाँ पर वही जानकारी दी गई है, जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी की सहायता से चलाया गया है और आठ सालों के लिए चलाया गया था, 2018-19 से लेकर 2025-26 तक। 800 करोड़ रुपए एस्टिमेटेड कॉस्ट है इसकी, वही सब जानकारी हमने पहले भी डिस्कस की है। आगे बोलते हैं when was the chief minister Sukhashray Sahayata Kosh established. तो ये तो आपने अभी पढ़ा है 1 जनवरी 2023 को। आगे बोलते हैं in which year Murli Manohar temple at Sujanpur established. तो बोलते हैं कि सुजानपुर का मुरली मनोहर मंदिर कब एस्टेब्लिश किया गया था? 1785 में किया गया था। ऑप्शन डी सही आंसर है, 1785 सही आंसर हो गया।
बोलते हैं Sohni Devi temple is situated, तो सोहनी देवी मंदिर जो है वो कहाँ प्रसिद्ध है? ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के घुमारवीं के समीप जो है वो स्थित है। तो ऑप्शन बी सही आंसर है, घुमारवीं, नियर घुमारवीं जो है ये स्थित है, ये ध्यान रखना है। उस टाइम चर्चा में आया था तब हमने डिस्कस किया था, गिरिराज पत्रिका में आर्टिकल इसका आया था। आगे बोलते हैं Jhanki is a famous folk dance of which district of Himachal Pradesh. तो झांकी HIMACHAL PRADESH के किस जिले का जो है वो प्रसिद्ध लोक नृत्य है? ये चंबा जिले का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, चंबा। चंबा आपने ध्यान रखना है, चंबा का प्रसिद्ध ये लोक नृत्य है झांकी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं in which year Khajjiar was declared as mini Switzerland by W T Blazer. तो बोलते हैं कि डब्ल्यू टी ब्लेजर के द्वारा खजियार को मिनी स्विट्जरलैंड जो था वो कब डिक्लेयर किया गया था। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, आप कमेंट करके जो है बताएंगे। इस क्वेश्चन को हम अगली वीडियो में जो है वो डिस्कस करेंगे और पहले डिटेल से ये गिरिराज पत्रिका में डिस्कस हो चुका है। अभी काफ़ी लंबा सेशन जा चुका है तो इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं और पीडीएफ आपको TELEGRAM पर ये ऑलरेडी अपलोडेड मिल जाएंगी। पीडीएफ देखने के लिए या और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना TELEGRAM चैनल से, TELEGRAM चैनल आपको मिल जाएगा। गिरिराज की पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएंगी और वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्विजेज भी मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट जानकारी जो exam में आपकी हेल्प करेगी वो सारी मिल जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all, thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.